हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी खैरियत से हूँ और आज फिर एक नई रेसिपी शेयर करूँगी मैं आप सभी के साथ। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और आज मैं शेयर करूँगी keema egg roll. ये मैं चिकन ली हूँ तीन सौ ग्राम, इसका कीमा बनाई हूँ। अदरक लहसुन का पेस्ट है ये, जिंजर गार्लिक पेस्ट। ये प्याज है, दो ली हूँ मैं, ज़्यादा बारीक नहीं चॉप की हूँ, मीडियम साइज़ की चॉप की हूँ। और ये अंडे पाँच ली हूँ, इसे एक अंडे को चार हिस्से में कट की हूँ। और ये आधा है, ये थोड़ा सा छिलते समय टूटा है इसलिए मैं ऐसे ही साइड में रखी हूँ। हरी मिर्च को मैं दरदरा थोड़ा मोटा कूटी हूँ, ज़्यादा बारीक नहीं की हूँ। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है हाफ़ टी स्पून, हल्दी पाउडर है हाफ़ टी स्पून, ब्लैक पेपर है वन फोर टी स्पून, दरदरी कुटी हुई धनिया है ये, धनिया को मैं दरदरी कुटी हूँ। ज़ीरा पाउडर है हाफ़ टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा, गरम मसाला है वन टेबल स्पून। एक चम्मच तेल डाल दूँगी मैं कढ़ाई में। फ्लेम को मैं हाई कर देती हूँ, तेल जल्दी गर्म हो जाएगा। इसमें हम ऐड करेंगे प्याज। प्याज मैं दो ली हूँ, मीडियम साइज़ की प्याज है, ज़्यादा छोटी नहीं है और ज़्यादा बड़ी नहीं है। प्याज हम इसमें थोड़ी सी ज़्यादा ऐड कर रहे हैं। इसे हम दो मिनट पहले पका लेंगे, फिर ऐड करेंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। और एक टेबलस्पून जितना डाली हूँ मैं अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन ऐड कर कर हम पकाएंगे एक से डेढ़ मिनट। अगर आप मेरा चैनल देख रहे हैं और अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब वाला बटन है उसे प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। मैं डेली रेसिपी अपलोड करती हूँ। अदरक लहसुन अभी हमारी पक चुकी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च। मैं एकदम रफली कुटी हूँ, इसे हमें पीसना है इसलिए मैं ज़्यादा बारीक नहीं चॉप की थी। अगर आपको चॉप कर कर डालना है तो चॉप कर कर भी डाल सकते हैं। हरी मिर्च को ऐड कर कर हम एक मिनट पकाएंगे। फिर इसमें डालेंगे हम पाउडर वाले मसाले। फिर इसे हम पकाएंगे एक से डेढ़ मिनट। याद रखिए हमने प्याज को ब्राउन नहीं किया है, हल्का सा सोते करके हमने इसमें ऐड किए हैं मसाले, अदरक लहसुन का पेस्ट।
अब इसमें हम डाल देंगे कीमा। कीमा मैं मिक्सर में ही बनाई हूँ और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और इसे पकने रखेंगे हम सात से आठ मिनट, क्योंकि चिकन अभी पानी छोड़ेगा और पकेगा भी सात से आठ मिनट में। हमें पानी नहीं चाहिए, इसका पानी हमें ड्राई करना है, इसलिए हमें सात से आठ मिनट चाहिए। मीडियम फ्लेम पे रखूँगी मैं इसे पकने के लिए। नमक ऐड कर रही हूँ मैं हाफ़ टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें, अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड करिए। हमें इस पर ढक्कन नहीं ढकना है, ऐसे ही पकाना है। चिकन जल्दी पक जाता है और हमने इसका कीमा बनाया है और जल्दी पकेगा। इसमें हम डालेंगे धनिया और पुदीना, चॉप कर कर डालूँगी मैं। धनिया और पुदीना ज़रूर ऐड करिए, इसी से फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है। पुदीना डाले हमने वन फोर कप और धनिया डालेंगे वन फोर कप से थोड़ी सी ज़्यादा। धनिया थोड़ी सी ज़्यादा ऐड करूँगी मैं। Keema egg roll इसी तरीके से बनाइए, मेरे स्टाइल में ही बनाइए और इसका टेस्ट देखिए। मुझे यकीन है आपको इसका टेस्ट बहुत पसंद आएगा। और अब हमारा चिकन पानी छोड़ने लगा है। इसका हमें पानी पूरा सूखा करना है, पूरा ड्राई करना है चिकन को। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो अपने दोस्तों से शेयर करिए, रिश्तेदारों से शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। मैं और भी टेस्टफुल रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूँगी। और इसमें जो गाटी हो गई है कीमे की, उसे मैं थोड़ा चम्मच से बारीक कर देती हूँ। ऐसे तोड़ रही हूँ ताकि मसाला सारी चिकन को लग सके। हमें सिर्फ इसका पानी सूखा करने तक ही पकाना है। अब हमारा कीमा पक चुका है और इसे हम फ्राई करने वाले हैं। मैं फ्लेम को हाई की हूँ ताकि जल्दी से पानी सूख सके इसका। हम कीमे की कोटिंग करेंगे अंडे पे, इसलिए हमें इसमें पानी नहीं चाहिए। अगर पानी रहेगा तो कोटिंग नहीं होगी, इसलिए आप भी पानी पूरा ड्राई करिए। एक अंडा ली हूँ मैं, एक बाउल में अंडा तोड़ी हूँ। इसे हम अच्छे से फेंटेंगे। इसमें हम दूध भी नहीं ऐड करेंगे और ना नमक। हमने कीमे में नमक ऐड किया है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही ऐड करिए।
इसे मैं तीस सेकेंड रखी हूँ। थोड़ा पानी लग रहा था, इसलिए मैं इसे तीस सेकेंड और रखी हूँ। अब इसे मैं उतार देती हूँ। फ्लेम को बंद कर देंगे और कढ़ाई ले लेंगे नीचे। जो थोड़े बड़े बड़े लम्स हैं, उसे मैं थोड़ा तोड़ रही हूँ। आप देख सकते हैं, एकदम से ड्राई हो गया है हमारा कीमा। अब इसे मैं नीचे उतार रही हूँ। कीमे को ठंडा होने देंगे, हम रूम टेम्परेचर पे आने देंगे और इसे फिर मिक्सी के जार में घुमाएँगे एक बार। पीस लेना है इसे और थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करिए, एक साथ में ज़्यादा डालोगे तो पिसा नहीं जाएगा। अंडे पे कोटिंग नहीं होगी, इसलिए हमें इसे अच्छे से पीस लेना है। और देखिए, जैसे हम कबाब बनाते हैं उस तरीके से इसे ऐसी टिक्की बना लीजिए। अगर हम ज़्यादा कीमा लगाएंगे तो अंडे का फ्लेवर नहीं पता चलेगा, सिर्फ कीमे की तरह ही लगेगा खाने में। इसलिए हमें इसकी एकदम से पतली टिक्की करना है। और फिर इस पर एक पीस उठा दीजिए और ऐसे रख कर इस साइड से पूरा कवर कर दीजिए। इसे अच्छे से बंद कर दीजिए, अंडा कोई साइड से दिखे ना। जहाँ से दिख रहा है वहाँ से उंगलियों से अच्छे से कीमा लगा दीजिए। और इसे मैं रोल की तरह बना रही हूँ, आप देख सकते हैं। ये keema egg roll हो गया है। आप इस Ramzan में ज़रूर ट्राई करिए और इसका टेस्ट देखिए। मैं दो बता दे रही हूँ आपको। फिर ऐसे रखिए और ये साइड से लेकर ऊपर दबा दीजिए और इधर के साइड से भी लेकर ऊपर दबाइए। कोई साइड अगर खुली है वहाँ से ऐसे बंद कर दीजिए। अंडा पूरा कवर होना चाहिए। हथेली पर रख दीजिए और उंगलियों से नीचे हल्के हल्के प्रेस कर दीजिए। एकदम अच्छे से रोल बन जाता है और इजीली बनता है। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा था कीमा, मैं निकाल ली हूँ। और इसी तरीके से मैं सारे रोल बना लूँगी। देखिए कोई साइड से इसमें अंडा नहीं दिख रहा है, पूरा फिल कर दिया है हमने अंडे को। और देखिए इतने बने हैं। जो आधा अंडा था मैं साइड में निकाल दी हूँ, उस पर कोटिंग नहीं हो रही थी। सिर्फ अंडे में डीप करना है और तेल गरम होने दीजिए और उसके अंदर डाल दीजिए फ्राई होने के लिए। सिर्फ अंडे की कोटिंग से ही इसे हम फ्राई करेंगे। अच्छे से डिप करिए पहले अंडे में। फ्राई करते समय हम लो टू मीडियम फ्लेम रखेंगे। जैसे हमारे रोल का कलर चेंज होने लगेगा हम निकाल लेंगे। ब्राउन करेंगे हम सिर्फ, ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है। हमारा कीमा भी पका है, अंडा भी पका है, हमें सिर्फ फ्राई करना है इसे।
देखिए कलर चेंज होने लगा है। एक दो रोल का मेरे थोड़ा डार्क कलर हुआ है। इसे मैं निकाल लेती हूँ। मैं झारा में निकालूँगी ताकि सारा तेल नितर सके। हमने फ्राई करते समय अंडे में डिप करके फ्राई किया है, इसलिए थोड़ा सा तेल ज़्यादा लगता है। अगर आपको टिश्यू पेपर पे रखना है तो टिश्यू पे रख दीजिए, सारा तेल नितर जाएगा। इसे आप टमाटर केचप के साथ में भी खा सकते हैं, चाहे ऐसे ही खाइए। ये ऐसे भी खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। आप ट्राई ज़रूर करिएगा। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ़ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.